Hey guys and welcome back to a new video. तो दोस्तों काफ़ी टाइम क्या होता है, आप आपके मोबाइल को आपके WiFi से कनेक्ट कर लेते हो, लेकिन बाद में आपका WiFi का Password आपको पता नहीं रहता है या आप भूल जाते हो। तो दोस्तों ऐसी सिचुएशन में क्या करना है और आप आपके मोबाइल में जो WiFi कनेक्टेड है उसका Password कैसे देखना है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखिएगा।
तो गाइज़ मैं हूँ आपका दोस्त संदीप और आप देख रहे हो TechGuru Sandip YouTube channel. तो गाइज़ आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो जल्द से सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकॉन पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि आने वाली ऐसी यूज़फुल वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलो गाइज़ करते हैं वीडियो को शुरू।
तो दोस्तों WiFi का Password निकालने के लिए सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे WiFi में जाना है। उसके बाद आपके मोबाइल पे जो आपका WiFi कनेक्टेड है दोस्तों, सिंपली उसके आगे जो यहाँ पे आई का सिंबल आपको शो हो रहा है उस पर आपने क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक शेयर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि आप इस शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप आपके मोबाइल का यहाँ पे जो WiFi कनेक्टेड है आपके मोबाइल से, तो वो Password आप यहाँ पे देख सकते हो। अगर यहाँ पे दोस्तों आपको Password नहीं शो होता है तो आप इस बारकोड का स्क्रीनशॉट लेना है। बारकोड का स्क्रीनशॉट लेने के बाद दोस्तों आपने यहाँ पे कोई भी QR code reader application यहाँ पे डाउनलोड कर लेना है। तो QR code reader application download करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको गैलरी का ऑप्शन शो होगा, उसमें जाके आप आपके WiFi का जो अभी स्क्रीनशॉट आपने लिया है उसे आप यहाँ पे ऐड कर देना, जिससे कि यहाँ पे आपको आपके WiFi का Password शो हो जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप इजीली आपके मोबाइल में जो WiFi कनेक्टेड है उसका Password निकाल सकते हो। तो गाइज़ अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और आगे बेल वाले आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। तो चलो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।